Punjabi singer Sidhu Moosewala की सनसनीखेज हत्या में गैंगस्टर कनेक्शन की संभावना बढ़ती जा रही है। करीब दस हमलावरों ने सिद्धू पर पैंतीस से चालीस राउंड, जी हां पैंतीस से चालीस राउंड गोलियां दागी। फायरिंग में अत्याधुनिक Russian assault rifle A N ninety four का इस्तेमाल होने की खबर है। माना यह जा रहा है कि सिद्धू मूसेवाला गैंगस्टर लॉरेंस बिश्नोई के निशाने पर था। पिछले साल बिश्नोई के एक गुर्गे विक्की का मर्डर हुआ था। बिश्नोई ने इसका बदला लेने की बात कही थी। सूत्रों का दावा है कि सिद्धू मूसेवाला के विरोधी गैंग से जुड़ा होने के चलते उसे निशाना बनाया गया था। तो आरोपियों की गिरफ्तारी के लिए देखिए पंजाब में भी अलर्ट किया गया है और आरोपियों की तलाश के लिए कई जगह पर नाकेबंदी की गई है, क्योंकि जो सी सी टी वी सामने आए हैं उसमें गाड़ियां नजर आ रही हैं जिनकी तहकीकात हुई है, कुछ नंबर प्लेट भी उसमें गलत बताए जा रहे हैं और इसीलिए वो जो गाड़ियां हैं अब उनकी तफ्तीश हो रही है। ये तस्वीरें आपके सामने रख रहे हैं। देखिए पंजाब में किस तरीके से ये हत्या हुई, तिहाड़ से इसका हुक्म बताया जा रहा है आया और कनाडा तक इसकी साजिश जो है वो फैली हुई नजर आ रही है। हालांकि फेसबुक पोस्ट पे इसकी जिम्मेदारी बिश्नोई गैंग ने ली है और ये कहा है कि हमने अपना बदला दो हज़ार अठारह वाला ले लिया। तो अब बहुत बड़े सवाल इसको लेकर उठ रहे हैं। सवाल ये उठ रहे हैं कि आखिरकार जब सिक्योरिटी में दो कमांडो थे तो वो क्यों नहीं उस वक्त मौजूद थे, बुलेट प्रूफ गाड़ी क्यों नहीं थी। अब पूरा रूट जरा आपको हम ग्राफिक्स के माध्यम से समझा रहे हैं। देखिए सिद्धू मूसेवाला सिंगर की जिस तरीके से हत्या हुई, बिश्नोई के विरोधी गैंग का के साथ का इस पर शक जताया जा रहा है। दो हज़ार इक्कीस में हुई विक्की की हत्या का ये बदला है। लॉरेंस के गैंग में करीब सात सौ शूटर हैं और जेल में बंद होकर ही ये सात सौ शूटर को यहां ऑपरेट करता है। जेल में बंद लॉरेंस का सबसे करीबी Goldy Brar, जो कि कनाडा से इस साजिश पर अंजाम नजर बनाए हुए था, उसको अंजाम देने में पूरी भूमिका उसने निभाई है। दो कमांडो, जिसका दावा पंजाब सरकार कर रही है कि चार कमांडो दरअसल उनके साथ थे, सुरक्षा कम हुई थी, दो कमांडर ही हटाए गए थे, दो कमांडर सुरक्षा में तैनात थे। अब सवाल यही है कि आखिरकार जब वो बुलेट प्रूफ गाड़ी, जो कि पंजाब सरकार कह रही है कि हमने बुलेट प्रूफ गाड़ी भी दी थी, जिस वक्त ये घटना हुई उस वक्त ना वो बुलेट प्रूफ गाड़ी में थे ना उनके पास वो दो कमांडर थे। तीन गाड़ियां, चालीस गोलियां चली हैं और अब इसी के इर्द गिर्द तहकीकात भी हो रही है और पंजाब सरकार का कहना है कि एक भी शख्स छोड़ा नहीं जाएगा।